हेलो गाईज आजकी इस फीडियो में आपको बता हूँ टॉप फूर एंड्रोइड स्मार्ट वाच जिनके फीचर काफी अमेजिंग है तो गाईज मैं आपको step by step एक एक वाच की फीचर बदाता हूँ तो गाईज पहली एंड्रोइड वाच का नाम S8 अल्ट्रा स्मार्ट वाच है तो गाईज यह सबसे सस्ती एंड्रोइड वाच है मैं आपको इसके पूरे फीचर दिखा दूँगा आपको बॉक्स में दिखा देता हूँ पहले कि आपको क्या-क्या मिलता है तो आपको सबसे बेल्ड मिलती एक औरेंज एक वाइट और मीचे आपको देख सकते हो तो यह आपको एक मिनमाला चार्जर देखने मिलेगा तो अब मैं आपको वाच के फीचर दिखा देता हूँ और मैं इसका प्राइज भी आपको बता दूँगा तो गैस यह वाच आपको एल्टी डिस् सकते हो सिमकाड वाली बहुच है यहां से आप इसमें सिमकाड भी डाल सकते हो तो गैस अब मैं आपको बता देता हूँ कि आप इसमें कॉलिंग कर सकते हो कॉंटाक सेफ कर सकते हो ब्राउजिंग कर सकते हो इसमें और अगर आपके पास सिमकाड नहीं है तो आप में कोई भी गेम प्ले कर सकते हो मैं आपको गेम प्ले करके दिखाता हूँ और यहां आपको नीचे इसमें स्पीकर्स भी देखने मिलते है इसमें हार्ट रेट सेंसर नहीं है पर आपको इसमें पिन वाला चार्जर देखने मिलेगा जो कि मैंने आपको पहले ही बता दिया है और ये watch में आप steps भी count हो जाते हैं तो यहां से अब मैं आपको play करके दिखाता हूँ, तो आप smoothly game play कर सकते हो, तो guys ये watch का जो price है आपको 2000 रुपीज में मिल जाती है watch, आप 2000 में इसको purchase कर सकते हो और इस watch में आपको camera नहीं मिलता है, आप देखोगे तो ये watch में आपको कई भी camera नहीं मिलेगा है, यह microphone और यहां नीचे आपको speaker देखने मिलता है मैं next watch आपको बता देता हूँ तो guys जो next watch है, उसका नाप में X8 Ultra Smart Watch, इसमें आपको camera देखने मिलता है, calling कर सकते हो, sin card लगा सकते हो, 4G watch है यह, तो मैं आपको बता देता हूँ कि आपको इसके box के अंदर क्या मिलता है, तो यहां आप देखोगे तो आपको इसमें सबसे पहले manual देखने मिलता है watch का, फिर यहां आपको watch मिलती है और यह belt और इसका pin वाला charger, आपको ऐसा charger देखने मिलता है watch के साथ, और यहां आपको एक protector मिलता है watch का, X8 Ultra Smart Watch में, तो मैं आपको watch के बूरे watch faces मिल जाते है, और यह watch की quality अच्छी है, इसमें custom watch face का एक option है, और यहां से आप online watch faces add कर सकते हो, पर गईज उसमें भी जादे option नहीं है, सिरफ एक से दो यह option है, नीचे swap करोगे तो notifications देखने मिलेगी, ऊपर swap करोगे तो wifi से connect कर सकते हो, इसमें blue road connectivity का option है, इसकी battery life काफी जाधी अच्छी है, यह आपको चार से पांच दिन तक चलती है पर, यह watch को charge करने में आपको 3 गंटे लग जाते है, इसमें TNT mode है, इसमें आप notification silence कर सकते हो, notification location on कर सकते हो, नीचे से brightness increase कर सकते हो, watch की settings आपको इसमें देखने मिलेगी, फिर यहाँ से आप watch को power off कर सकते हो, flight mode आप on कर सकते हो, watch में net on कर सकते हो, इसके तुरू आप payments भी कर सकते हो, तो guys अब मैं हिहाँ swipe करूँ हो तो आप देखोगे तो इसका menu style दिखने मिलेगा, इसका menu style काफी ज देख सकते हो, इसमें भी मैं आपको कुई भी app open करके दिखा देता हूँ, और इसके menu style change भी होता है, मैं आपको बता देता हूँ कैसे change करना है, तो guys यह सब Android watches में आप हर एक app चला सकते हो, तो आप यहाँ से play कर सकते हो game, आपको बस play पे click करना है, तो इसका display पे lcda पर आपको अच्छी quality का देखने मिलता है, तो आप RCS में game प्ले कर सकते हैं, तो guys e-watch आपको 2000 fan rate से लेके 3000 तक देखने मिलती है, यह से जादी cost नहीं है watch की, और मैं आपको बता देता हूँ कि आप इसमें अलग-अलग menu style यूज़ कर सकते हो, आपको वसे click करके रखने हो, और आप menu style यहां से change कर सकते हो, तो आप देखोगे तो इसमें इतने menu style आपको देखने मिलते हैं, इसमें 4-5 menu style आपको देखने मिलेगे, तो यह भी sim card वाली watch है, यहां से remove हो जाएगा, तो आप यहां से भी sim card इसमें लगा सकते हैं, तो गई, जो next watch है, उसका नाम है Ultra S9, तो S9 Ultra हैगे, वैसे मैं आपको एक बात clear कर दूँ, कि जो S8 Ultra है, यह इसका updated model है, S9 Ultra, तो यह आपको 16 GB तक देखने मिलती है, इसकी memory, बाकी सारी watch है जो बना पता है, वो 8 GB, 1 GB RAM वाली थी, यह 16 GB तक देखने मिलीगी, इसमें आपको दो strap देखने मिलते हैं, एक orange और एक black, और आपको इस watch में, इसका pin वाला charger देखने मिलेगा, ऐसा, तो आप pin वाले charger से watch को charge कर सकते हो, अब मैं आपको watch के features दिखा देता हूँ, तो guys, ऐसना ही ultra watch में आपको dual camera देखने मिलते हैं, यह watch में दो camera है, इसमें आप side से sim card लगा सकते हो, और मैं आपको बता देता हूँ कि इसका crown भी काफी जादा smooth है, आप इसमें watch faces चेंज कर सकते हो, पर एक बात है कि इसका LCD का जो display वो थोड़ी सी low quality का है, आपको camera में ब्ली अच्छा दिख रहा होगा, पर यह बाकी watches के compare में थोड़ा low है, और यहां से आप swipe करोगे, तो आपको इसका menu shell देखने मिलता है, तो यहां इसमें आप calling कर सकते हो, browsing कर सकते हो, इसमें play store का option मिल जाता है आपको, पले store और जैसे मैंने आपको बताएं आपको इसमें dual camera का उप्चन देखने मिलता है, तो आप camera के तुरूब इसमें photos क्लिक कर सकते हो, यह सेलफी camera भी है, तो आप देखोगे तो यहां आपको camera rotate करने का option है, इससे front camera open हो जाता है watch में, तो यह काफी अच्छी watch लगी है मैं को, personally क्योंकि यह dual camera वाली पहली watch है, इसमें आपको calculator YouTube, और आप इसमें हर एक टाइप की game play कर सकते हो, इसमें angry birds play कर सकते हो, facebook open कर सकते हो, इसमें पर guys, यह watch की सबसे अमेजिंग वाच है, तो guys जीवाच जीवाच है, तो यह watch आपको 3000, से लेकि तो 3500 तक मिलेगी, S9 Ultra, काफी अच्छी watch है, और बिल्कुल original ultra जैसे लगती है, और आप इस watch में भी Wi-Fi के तुरू connect कर सकते हो, Bluetooth के तुरू अपने phone से connect कर सकते हो, टाइम सेट करने के वाच सबसे अमेजिंग है, इसमें आपको 2GB RAM और 16GB ROM देखने मिलती है, यह अब तक की सबसे smooth watch है, जिसका नाम है DW89 Ultra Smartwatch, इसमें आप SIM card लगा सकते हो, Play Store यूश कर सकते हो, मैं आपको बता देता हूँ, आपको इसके box के अंदर क्या-क्या मिलता है, तो आप जैसी है box open करते आपको सबसे विल एक manual देखने मिलेगा, यहाँ आपको दो strap मिलती है, एक black और एक orange वाली, यह yellow वाली मेरे पास 3 तो मैंने लगाई, पर box में आपको orange ही मिलेगी, यहाँ आपको एक screen card मिल जाता है, watch को लगाने के लिए, यहाँ से आपको इसका charger देखने मिलेगा, मैं charger तो यह watch में आपको 4 pin charger मिलता है, आपको इसमें 4 pin देखने मिलेगी, जो कि काफी pass charge होता है, यह watch का battery backup 4-5 दिन का है, पर अगर आप जादा use करोगे, तो 2-3 दिन ही चलेगी, फिर यहाँ से आप swipe करोगे, तो यहाँ से आप Wi-Fi connect कर सकते हो, इसमें, और इसमें काफी अच्छ अच्छा feel एक दम mechanical feel आता है, इसमें भी आप SIM card लगा सकते हो, बैक में आपको एक camera देखने मिलता है, और यहाँ से आपको इसके watch faces देखने मिलता है, फिर अगर आपने यहाँ से swap किया, तो नीचे आपको कुछ भी नहीं मिलता है, यहाँ से swap करोगे तो आप calling कर सकते हो, य सबसे जादा अच्छा display यह watch का है, मैं आपको इसमें gameplay करके दिखा देता हूँ, सारे watches में play store चलता है, आप कोई भी game download कर सकते हो, जो अपने phone में download कर सकते हो, यह एक अकेली watch है, जो PUBG जैसे games भी चला सकती है, जो इसमें 2GB RAM है, तो इसमें आप game play कर सकते हो, ऐसी, तो अभी जब मैं खेल रहा हूँ, तो watch vibrate हो रही है, तो काफी अच्छा feel है watch का, तो guys, यह watch को आप purchase कर सकते हो, 4000 से 4500 तक, वैसे मैंने इसको 4500 में purchase किया था, पर उसको काफी जादा time हो चुका है, तब को 4000 तक मिल जाएगी, DW89 Ultra Smartwatch, तो guys, अगर आपको मारी वीडियो पसं जन्दाई तुमारे चैनल को, please subscribe करो, bell icon को press करो, latest notification के लिए, thanks for watching,